नमस्कार दोस्तों, welcome to RAMESH ACADEMY। स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे बिहार दरोगा परीक्षा का प्री का कटऑफ कितना जाता है। क्योंकि बिहार दरोगा परीक्षा का एग्जाम अभी होने वाला है, तो ये निश्चित रूप से हंड्रेड परसेंट सही और सटीक यहाँ पे कटऑफ का प्रेडिक्शन किया जाएगा। और निश्चित रूप से आप अगर इतना ला लेते हैं तो निश्चित रूप से इतना ही कटऑफ आपका जाएगा और आप एक निश्चित रूप से सेफ जोन में आप रहेंगे और उसी के हिसाब से आप अपना प्रिपरेशन कर पाएंगे। इसीलिए चलिए हम लोग देखते हैं बिहार दरोगा का प्री का कटऑफ कितना रहेगा और किस तरह से इसका एग्जाम पैटर्न है, इस सब के बारे में हम लोग यहाँ पे देखते हैं, जिससे आपका जो है प्रिपरेशन उसी के हिसाब से आप कर पाएँ। तो आइए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम लोग देख लेते हैं, यहाँ पे आप हमारे चैनल को SHARE और SUBSCRIBE कर दीजिए। अगर हमारे चैनल को अभी तक आपने SUBSCRIBE नहीं किया तो SUBSCRIBE कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ भी इसे SHARE कर दीजिए और सबको यहाँ पे जोड़ने के लिए बोलिए। यहाँ पे जो है ए, सभी जितने भी नोटिफिकेशन, रेलवे नोटिफिकेशन और जितने भी जॉब के नोटिफिकेशन, साथ साथ में उसके परीक्षा पैटर्न और इससे रिलेटेड जितने भी न्यूज होंगे वो यहाँ पे आपको बताया जाएगा। साथ साथ में मैथ और रीजनिंग के भी क्लासेज दिए जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस वीडियो में हम लोग जैसे देख रहे हैं कि जो हमारा बिहार एसआई के अंतर्गत जो है यह पोस्ट आया था, लास्ट पोस्ट जो आया था, इसके अंतर्गत जो टोटल जो सीट थे वह सत्रह सौ सत्रह टोटल सीट थे, जिसमें अनुसूचित जाति की जो पदों की संख्या थी तीन सौ थी। अनुसूचित जनजाति का सीट जो है वह नौ है। अत्यंत पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत दो सौ छियानवे सीट है। पिछड़ा वर्ग के अंतर्गत एक सौ बहत्तर सीट है। पिछड़ा वर्ग महिला जो कि तीन परसेंट है, इसके अंतर्गत अड़तालीस सीट है। अनारक्षित सामान्य के अंतर्गत आठ सौ बानवे सीट है। इस तरह से टोटल मिलाकर आपका सत्रह सौ सत्रह सीट है। इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है, उक्त रिक्तियों से संबंधित ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की पद्धति अपनाई गई है, जो कि प्रक्रिया अधीन है। इसकी प्रक्रिया पूर्ण होते ही अभ्यर्थियों को सूचित किया जाएगा। यानी कि जो आपका नोटिफिकेशन आएगा उसमें जो है ऑनलाइन आपका फॉर्म भरा जाएगा। तो आप वेट कीजिए, निश्चित रूप से यह फॉर्म भी आएगा और जो आया है उसका कटऑफ के बारे में भी हम लोग यहाँ पे देखेंगे। जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, लिखित प्रतियोगिता परीक्षा बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग द्वारा सभी अभ्यर्थियों के लिए लिखित प्रतियोगिता परीक्षा आयोजित की जा की जाती है। यानी कि बिहार पुलिस अवर सेवा आयोग के द्वारा जो है यह परीक्षा जो है आयोजित किया जाता है। लिखित परीक्षा दो चरणों में होगी, प्रारंभिक परीक्षा तथा मुख्य परीक्षा। यानी कि आपका इसमें प्री और मेन दो एग्जाम होंगे। लिखित परीक्षा के सभी पत्र बहुविकल्पीय प्रश्नों पर आधारित होंगे। यानी कि जो प्री और मेन के जो एग्जाम होंगे वे आपके ऑब्जेक्टिव टाइप के होंगे। प्रारंभिक परीक्षा में जो है दो सौ अंकों का एक पत्र होगा, जिसके अंतर्गत कुल सौ क्वेश्चन पूछे जाएंगे और दो घंटों दो घंटे का इसमें टाइम रहेगा, जिसमें सामान्य विज्ञान और समसामयिक मुद्दे यानी कि करंट अफेयर्स के क्वेश्चन इसमें रहेंगे, जिसमें से तीस प्रतिशत कम से कम आपको लाना अनिवार्य है।
प्रारंभिक परीक्षा में प्राप्त अंकों के आधार पर रिक्तियों का बीस गुना, यानी कि जितने भी लड़के, जितने भी सीट हैं उसका बीस गुना स्टूडेंट जो है प्री से क्वालिफाई करेंगे मेन एग्जाम के लिए। उसके बाद में आपका जो है वहाँ पे जो है मेन एग्जाम होगा। यदि मान लीजिए कि तीस परसेंट तो कम से कम लाना है, यदि बीस, बीस गुना स्टूडेंट यदि तीस परसेंट नहीं ला पाते हैं तो इसमें स्पष्ट रूप से लिखा हुआ है कि ऐसा अगर हो जाता है तो निश्चित रूप से इसके परसेंटेज को घटा दिया जाएगा बीस गुना प्राप्त करने के लिए। तो उसके बाद में जब स्टूडेंट प्री क्वालिफाई कर जाएंगे तो फिर उसके बाद में मेन एग्जाम होगा। मेन एग्जाम में क्या होगा, प्रारंभिक परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा में सम्मिलित होने का अवसर प्रदान किया जाता है। मुख्य परीक्षा में दो पत्र होंगे। प्रथम पत्र दो सौ अंकों का सामान्य हिंदी होगा का दो घंटे का होगा, यानी कि दो सौ अंक का होगा, दो, दो घंटे का होगा और सौ प्रश्न इसमें रहेंगे। न्यूनतम इसमें तीस प्रतिशत लाना है। हालांकि इसमें तीस अंक जिनका भी नहीं आएगा उनका, उनको अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा और उनको मतलब कि बाहर कर दिया जाएगा, उनका जो है सेकेंड पेपर जांच ही नहीं होगा। और सामान्य हिंदी का प्राप्तांक लेकिन जो है मेरिट लिस्ट में नहीं जोड़ा जाएगा, यानी कि केवल पेपर टू को ही जोड़ा जाएगा। द्वितीय पत्र जो होगा वह समान अध्ययन, समान विज्ञान, नागरिक शास्त्र, भारतीय इतिहास, भारतीय भूगोल, गणित एवं मानसिक योग्यता जांच से संबंधित होगा। इतना सारा सिलेबस है द्वितीय प्रश्न पत्र का। द्वितीय पत्र का पूर्णांक दो सौ का ही होगा और हंड्रेड क्वेश्चन होंगे और दो घंटे का यह पेपर होगा। इस तरह से हम लोग देख लिए ये मुख्य परीक्षा का जो है पैटर्न होता है बिहार एसआई का। उसके बाद में है मुख्य परीक्षा लिखित परीक्षा के आधार पर रिक्तियों के छः गुना अभ्यर्थियों का चयन कोटिवार मेघानुसार शारीरिक दक्षता, दक्षता परीक्षा के लिए किया जाएगा। यानी कि जितना भी कोटिवार यानी कि ओबीसी, एससी, एसटी, यूआर और महिला, इसके अंतर्गत जितने भी कैटेगरी वाइज होंगे उन हर एक कैटेगरी का छः गुना स्टूडेंट को यहाँ पे सिलेक्ट किया जाएगा। अभ्यर्थियों को शारीरिक, शारीरिक दक्षता परीक्षा में मात्र उत्तीर्ण होना आवश्यक है, यानी कि जो भी फिजिकल टेस्ट होगा उसमें केवल उत्तीर्ण होना आवश्यक है, उसका नंबर जो है इसमें नहीं जुटेंगे। और जो आपका जो मेरिट बनेगा वह मेन के मार्क्स पे ही मेरिट बनेगा। मेधा सूची जैसे यहाँ पे दिया हुआ है, अंतिम रूप से सफल अभ्यर्थियों को मेधा सूची मुख्य लिखित परीक्षा के प्राप्त अंकों के आधार पर आरक्षण कोटिवार किया जाएगा, यानी कि जो भी आपका आरक्षण है उसके अनुसार मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। यदि दो या दो से अधिक अभ्यर्थियों का मार्क्स यदि सेम हो जाता है तो उसमें जिनका जन्मतिथि ज़्यादा होगा उनके आधार पर उनको सबसे पहले वरीयता दी जाएगी। इस तरह से हम लोग देख लेते हैं यहाँ पे पिछला जो कटऑफ किया था कितना गया था। जैसे कि पहला जो रैंक लाए हैं यहाँ पे राकेश रंजन जी लाए हैं, जो कि जनरल कैंडिडेट के हैं, इनका जो मार्क्स बानवे दशमलव सेवन थ्री आया था और इस तरह से रैंक वन इनका था। उसी तरह से आप देख सकते हैं दूसरा नंबर था अमित कुमार जी का था, जो कि नंबर जो था वह नवासी दशमलव दो जीरो था।
इसी तरह से आप देख सकते हैं कि टोटल यहाँ पे जितने भी स्टूडेंट है इस तरह से मार्क्स दिया हुआ है। तो उसी तरह से हम लोग देख लेते हैं एक्सपेक्टेड कट ऑफ कितना जाएगा। एक्सपेक्टेड कट ऑफ जो है यूआर कैटेगरी का यदि आप 140 से 148 के बीच में 200 में यदि आप लाते हैं तो निश्चित रूप से सेफ जोन में है, और इतना मार्क्स आपको यदि लाते हैं तो आप पी मेन का तैयारी आराम से कर सकते हैं। ओबीसी का जो है, ओबीसी यानी कि बीसी टू का जो होगा, जिसे हम लोग बोलते हैं ईबीसी, वह नहीं नहीं बीसी नहीं, बीसी टू जो होता है यानी कि बोलते हैं हम लोग पिछड़ा वर्ग, तो ये इसका 125 से 135 जाने का चांसेज है। और उसके बाद में तीसरे नंबर पे है ओबीसी यानी कि जो अत्यंत पिछड़ा वर्ग होते हैं, इसका जो होता है 118 से 125 के बीच में जाने का चांस है। एससी यानी कि शेड्यूल कास्ट अन अनुसूचित जाति, इसका जो जाएगा 110 से 115 के बीच में जाएगा। एसटी यानी कि अनुसूचित जनजाति का जो है 103 से 107 के बीच में जाएगा। और ओबीसी फीमेल का जो है 115 से 125 के बीच में जाने के चांसेज हैं। तो यदि आपका अभी आप टेस्ट दे रहे हैं, यदि इतना के बीच में आ रहा है तो निश्चित रूप से आप तैयारी अपना करते जाइए और, और भी ज़्यादा मार्क्स बढ़ाने का कोशिश कीजिए, क्योंकि इसका कटअप जो है ज़्यादा जाता है। हालांकि फीमेल लोग का तो थोड़ा सा कम जाता है, फीमेल लोग का तो आराम से हो जाएगा, सौ से भी कम रहेगा तब भी पिछला बार हुआ है, तो इसलिए इस बार भी होने का चांसेज है। तो इस तरह से हम लोगों ने देख लिया ये आपका बिहार एसआई से कैसा पैटर्न रहता है और इसका कटअप कितना जाएगा। इस तरह से आने वाले समय में हम लोग और भी वीडियो को लाएंगे, जितने भी परीक्षा से रिलेटेड, बिहार से रिलेटेड, बिहार में जितने एग्जाम हो रहे हैं उससे रिलेटेड, साथ साथ में रेलवे एसएससी जितने भी एग्जाम हो रहे हैं उससे सभी आपको बताया जाएगा। और साथ साथ में यहाँ पे हमारे चैनल पे मैथ और रीजनिंग के क्लासेज भी स्टार्ट हो हो चुके हैं, तो इसलिए आप अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए। और अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you, thank you very much, thank you.